हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक और नया शेयर लेके आया हूँ। ठीक है, मुझे नहीं पता शायद मैंने ये शेयर आपको पहले बताया है या नहीं बताया, एक बार चेक कर लेंगे। बट स्टिल इस कंपनी का नाम क्या है? इस कंपनी का नाम है Lovable Lingerie Ltd. ठीक है, जैसे कि नाम में ही लॉन्जरी है तो कंपनी क्या करती है वो आपको पता ही होगा। ठीक है, फिर भी हम बातें करेंगे, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, जानेंगे सब चीज। ठीक है, क्या लेना है, क्या बेचना है, क्या करना है, क्या नहीं करना है। ठीक है, वो डिसीजन आपका और आपके खुद की स्टडी और आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से हेल्प लेके ही करिएगा। बट स्टिल मैं अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहूंगा, जाके आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। ओके, तो सबसे पहले तो I am Smallcap Investor channel को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिए, चीजें सीखिए। जितना चीजें सीखेंगे पैसा अपने आप धीरे धीरे आराम से बनता हुआ नजर आएगा। क्या हमने Lovable Lingerie से रिलेटेड पहले बात करी है? तो मैं यहाँ पर एक बार देख लेता हूँ। ठीक है, तो आपको पता चलेगी कि हाँ हमने Lovable Lingerie से रिलेटेड बातें नहीं करी है। तो पहली बार ये वीडियो बना रहा हूँ। ठीक है, बट याद रखिएगा ये आ, हमने अपने क्लाइंट्स को दे रखा है। ठीक है, नीचे के भाव से, तो उनके पास हो सकता है, बट स्टिल आपके पास मैं यहाँ पर ये शेयर लेके आया हूँ। तो Lovable Lingerie करता क्या है जानेंगे उससे रिलेटेड, बट अगर किसी को सीखना है तो वीडियोस है, जाके देखिए, सीखिए, वहां पर आपको काफी सारी नॉलेज मिलेगी। बट स्टिल आपको अगर बारीकियां सीखनी है, क्यों, क्या, कैसे, किस लिए का जवाब सीखना है कि शेयर क्यों भागता है, शेयर क्यों गिरता है, शेयर क्यों आ, नहीं भागता है, वो सारे के सारे आंसर आपको मिलते हुए नजर आएंगे। कौन सा शेयर लेना है, क्यों लेना है, किस लिए लेना है, ये क्यों, क्या, कैसे के जवाब जब ढूंढना आप शुरू करोगे ना तो STOCK MARKET की जर्नी आसान हो जाएगी। Basics to advance technical research fundamental सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। बीस हजार रुपये का कोर्स है, बट छह दिन बचे हुए हैं, जहां पर मैं आपको एटीन थाउजेंड में सिखा रहा हूं, क्योंकि हमारे टेन के सब्सक्राइबर्स हुए थे, जिसकी वजह से यहाँ पर मैंने टेन परसेंट का ऑफ दिया था। और एक तारीख से इस कोर्स की कीमत ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज होने वाली है। थ्री मंथ्स की hand holding, strategy using stock market, online notes पर कुछ दिया जाएगा। एक बार कोर्स कंप्लीट हुआ, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। और अगर किसी को साथ में काम करना है, ठीक है, इन नंबरों पे नोट कर लीजिए। ठीक है, हम यहाँ पर दो तीन तरीके से यहाँ पर काम करते हैं। आपको मैं सब कुछ ब्रीफ करता हुआ नजर आऊंगा, और किसी का पोर्टफोलियो बड़ा होगा तो मोस्ट वेलकम है, साथ में काम करने का करेंगे तो यहाँ पर आपको डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Lovable Lingerie की अगर हम बात करें, नाइनटीन एटी सेवन में ये कंपनी आई थी। ठीक है, and in the business of manufacturing hosiery and garment product से रिलेटेड ये कंपनी बनाती है।
यहाँ पर आप देखेंगे तो business LLP is a women's innerwear manufacture in India, ठीक है। तो ये क्या है, Lovable Lingerie है जो ये वुमन, विमेन इनरवियर से रिलेटेड ये ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स बनाती हुई नजर आती है, ठीक है ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे के सारे प्रोडक्ट्स ये कंपनी बनाती हुई दिखाई देती है, ठीक है। ब्रांड यहाँ पर अच्छे खासे इनके ब्रांड पार्टनर है। Lovable from Lovable World Trading Company USA on an exclusive basis for the territory of India, Nepal and Bhutan. Company so certain uh, matter uh, material inter internationally like uh, lace and fabric for the women's uh, in uh, innerwear it manufacture and retail to premium outlet, ठीक है ना। तो ये अच्छा खासे प्रोडक्ट्स ये सारे के सारे बनाते हुए नजर आते हैं, जाके आप एक बार देख सकते हैं। Companies flagship brands are Lovable and Daisy D के नाम से इनके प्रोडक्ट्स यहाँ पर बेचे जाते हैं। इस चीज को भी आप देख सकते हैं, इनकी वेबसाइट पर एक बार विजिट कर लीजिएगा तो आपको पूरा एक आइडिया आता हुआ दिखाई देगा। कंपनी से रिलेटेड आगे और बात करते हैं तो मार्केट कैप की बात करें तो सबसे पहले हमारे शेयर का ना, चैनल का नाम है Smallcap Investor. तो इस याद रखिए, मैं जब भी शेयर को ला रहा हूँ तो छोटे शेयर से रिलेटेड ही बातें करता हूँ। तो यहाँ पर 227 करोड़ रुपए की मार्केट कैप है, तो ये स्मॉल कैप नहीं है, माइक्रो कैप है, उससे भी छोटी है, ठीक है। तो जब छोटी कंपनी की बात करूँ तो याद रखिएगा कि शेयर जब भाग रहा है तो अच्छे रिटर्न देगा, इसमें कोई परेशानी नहीं है। बट ऐसा भी हो सकता है कि शेयर जब रिटर्न देने पर ना आए तो आपसे आधे या उससे ज़्यादा के रिटर्न यहाँ पर छीन ले, जैसे कि यहाँ पर हुआ भी है। यहाँ पर आप देखोगे कभी ये शेयर छः सौ रुपये प्लस पे चलता था, ठीक है, 2011 में। उसके बाद से लगातार इसमें गिरावट हुई लगभग नौ दस साल, और बयालीस रुपये तक ये शेयर आता हुआ दिखाई दिया है। और उसके बाद शायद ये रेंज तोड़ रहा है और यहाँ पर आपको एक अच्छे खासे रिटर्न देता हुआ नजर आ सकता है। बट स्टिल भविष्य की बात भविष्य में है, क्या है भविष्य एक गर्त में किसी को नहीं पता स्टिल, बट हम सोचते हैं कि हाँ जब हमने वीडियो बनाई है तो कहीं ना कहीं आ, कुछ मतलब हो सकता है, ठीक है। शेयर वहां तक जा भी सकता है, नहीं भी जा सकता, नहीं जाएगा तो छोटी सी रिस्क है, और जब जाएगा तो एक बड़ा सा प्रॉफिट। तो दोनों चीजों को लेके रिस्क रिवॉर्ड रेशियो जिसे हम कहते हैं वो उसके हिसाब से ही मैं यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो इस चीज को याद रखिएगा, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है। तो यही चीजें सीखनी है, risk reward ratio, risk management, तो इन्हीं नंबरों पे कॉन्टेक्ट करके आप सीख भी सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम बात करें पीई की, 91 का पीई, इंडस्ट्री का पीई की बात करें 32 का है, तो महंगा नजर आएगा, ठीक है। कोई डेट नहीं है, किसी तरीके की प्लेजिंग नहीं है, 10 की फेस वैल्यू भी है, ठीक है। बुक वैल्यू से ऊपर ये शेयर यहाँ पर चल रहा है और 130 रुपए के आसपास ही हमने अपने क्लाइंट्स को यहाँ पर बता भी रखा है। इस चीज को थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी के नंबर्स पे चलते हैं तो आपको पता चलेगा कंपनी के नंबर्स फ्लैट आ रहे थे। और अभी की बात करें, ठीक है ना, तो बीच में कभी ज़्यादा आ जाते हैं कभी कम आ जाते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, फिर यहाँ पर कम आए, फिर ज़्यादा आए, फिर कम आए, तो इस तरीके की सेल्स यहाँ पर होती हुई नजर आ रही है।
इसके अलावा आप यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखोगे तो वो भी आप देख सकते हैं ईयरली बेसिस पे यहाँ पर कम होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। बट यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव नंबर्स है, ठीक है। जो कंपनी लगातार दो तीन क्वार्टर से घाटा कर रही थी वो यहाँ पर पॉजिटिविटी दिखा रही है, ठीक है। मार्जिन की बात करें वो भी ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे कम नजर आते हैं, ठीक है। प्रॉफिट की बात करें यहाँ पर कंपनी का जो प्रॉफिट है, ठीक है ना, अदर इनकम की वजह से आप देखोगे तो अच्छा खासा ईयरली बेसिस पे अच्छा खासा होता हुआ नजर आया है, इसकी वजह से ईपीएस भी बढ़ गया और क्वार्टरली बेस पे थोड़ा सा नंबर कम है। तो हम बात करें नंबर ऐसे कोई इंप्रेसिव नहीं है, ठीक है। 2012-11 की बात करें तो यहाँ पर जब हाई बनाया था उस टाइम नंबर कुछ और थे, अभी की बात करें तो नंबर कुछ और है, ठीक है ना। लगातार नंबर घटे ही है, बढ़ते हुए नजर नहीं आए हैं, ठीक है, क्योंकि ये जितने भी प्रोडक्ट्स बनाती है उसमें कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन आते हुए बीच में दिखाई दे रहा है, बहुत बार ज़्यादा अलग अलग ब्रांड से यहाँ पर कॉम्पिटिशन आता ही है। बट स्टिल कंपनी यहाँ पर अगर अच्छा करे करती है तो वो यहाँ पर ऐसी ही कंपनी होती है, ऐसे ही छोटे शेयर होते हैं, ऐसे ही आ, कंपनी होती है जहाँ पर आपके रिटर्न पाँच गुना दस गुना बनने के चांसेस रहते हैं, ना कि आप TCS, Infosys, HCL Tech को लेके बैठोगे और आप सोचोगे कि मेरे पैसे आ, दो साल में तीन साल में पाँच गुना दस गुना हो जाएंगे, तो वो इम्पॉसिबल सी बातें अब नजर आती है। जब बनाने थे उन्होंने पैसे बनाए थे। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे खासे रिजर्व्स है, ना के बराबर बोरोइंग है, 87 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट भी है। कैश की बात करें तो कंपनी का एक करोड़ रुपए का यहाँ पर कैश भी यहाँ पर नजर आता है, ठीक है। प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो यहाँ पर देखिए 63.96% के आसपास की प्रमोटर्स की होल्डिंग है। एफ आईज और डी आईज ऐसे छोटे कंपनी में मोस्टली रहते नहीं है, बट कुछ में रहते हैं तो वो अच्छी बात होती है। 36% के शेयर यहाँ पर पब्लिक के पास नजर आते हैं। बाकी आप देखोगे तो बाइंग सेलिंग चलती ही रहती है, कोई बेच रहा है कोई खरीद रहा है, वो सब चीजें यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में होती रहती है, वो चीजें आप देख सकते हैं, ठीक है। तो नंबर्स की बात करें तो अंडर वैल्यू भी नहीं नजर आता क्योंकि पी रेशियो ज्यादा है, ठीक है। बट स्टिल हम बात करें प्राइस वाइज और चार्ट वाइज हम देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ पर लक बस्टर कर रहा है ये शेयर, और हम यहाँ पर देखें तो रिजल्ट भी कोई इंप्रेसिव नहीं है, बट चार्ट में थोड़ा सा दम नजर आ रहा है, इस वजह से यहाँ पर शेयर से रिलेटेड मैं बातें कर रहा हूँ। जानेंगे चार्ट में क्या दिखाई देता है, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल का नोटिफिकेशन को ऑन, चीजें सीखनी है तो यहाँ पर नंबरों को नोट कर सकते हो, ठीक है, चीजों को सीख सकते हो, और साथ में काम करना है तो भी इन नंबरों पे कॉल करिए, मैसेज करिए, व्हाट्सअप करिए, बात करिए, ताकि बात करने से ही यहाँ पर चीजें समझ में आती है। अब देखोगे आप इस शेयर को तो यहाँ पर एक तेजी हुई, ठीक है, तेजी होने के बाद एक रेंज से बाहर निकलता हुआ नजर आ रहा है ये शेयर, ठीक है। और हमने यहाँ पर अपने क्लाइंट को इस पर्टिकुलर लेवल पे दे भी रखा है, और उसके ऊपर देखोगे तो ये 170 के आसपास गया भी था, तो अच्छे खासे तीस एक परसेंट के रिटर्न बने भी थे। अभी जब मार्केट में गिरावट हुई तो यहाँ पर नीचे आया और उस रेंज से दोबारा तोड़ के निकल रहा है, ठीक है। जो स्टेज टू की बात करते हैं तो स्टेज टू से ही कहते हैं, और स्टेज टू में ये शेयर यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। क्या होता है स्टेज वन टू थ्री ब्रीफ में पढ़ना है तो यहाँ पर हम कोर्स कर, करते हैं, तो हम यहाँ पर सिखाते हैं, ठीक है। तो अभी अच्छा नजर आता है। जब मैं रिस्क रिवॉर्ड रेशियो की बात कर रहा हूँ तो एक छोटा सा रिस्क लगा लीजिए, ठीक है।
एक छोटा सा की बात करूं तो लगभग एक सौ पैंतालीस रुपए, और थोड़ा सा और रिस्क लेना है तो एक सौ चालीस रुपए, ठीक है। तो तेरह रुपए की रिस्क मैक्सिमम यहाँ पर है, ठीक है। तेरह रुपए का मतलब है लगभग लगभग नाइन परसेंट, नाइन परसेंट का रिस्क लेके आप इस शेयर के बारे में एक बार सोच सकते हैं। बट याद रखिएगा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करके ही यहाँ पर देखना है। और जैसे ही ये शेयर 167 का लेवल तोड़ेगा उसके बाद ये शेयर यहाँ पर सबसे पहले 181, दूसरा हम बात करें दो सौ सोलह रुपये, ठीक है। तीसरी हम बात करें तो ये शेयर यहाँ पर आपको 252, और हम यहाँ पर बात करें, ठीक है, तो ये शेयर आपका छह सौ रुपये तक यहाँ पर जा सकता है। जब छह सौ रुपये की मैं बात कर रहा हूँ तो याद रखिएगा छह सौ रुपये का मतलब क्या है, छह सौ रुपये का मतलब है कि आपकी यहाँ पर बल्ले बल्ले हो जाएगी। मतलब क्या है, आपके अच्छे खासे रिटर्न यहाँ पर बनते हुए नजर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। मतलब लगभग 300 परसेंट की अपसाइड यहाँ पर नजर आती है कि 300 परसेंट के रिटर्न शायद बहुत कम समय में यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में दिखाई दे सकते हैं। बट याद रखिएगा रिस्की स्टॉक है, और फिर या फिर आपने सुना ही है रिस्क है तो इश्क है, ठीक है। तो तेरह रुपए की रिस्क लेके आप देख सकते हैं, बट रिस्क भी आपकी है, प्रॉफिट भी आपका है, किसी का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ठीक है ना, कि आपको किसी ने वीडियो बनाई और बता दिया तो आप उसमें कूद पड़े, ऐसा भी नहीं करना है। अपनी खुद की मेहनत करके देखिए, ठीक है, आपको पता चलेगी, या तो आप गलत प्रूव होंगे या आप सही प्रूव होंगे, ठीक है। तो इस भाव से हम यहाँ पर देते आ रहे हैं, इसमें यहाँ पर ऑलरेडी अच्छा खासा भाग चुका है और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखना है तो नंबर आपके सामने है, ठीक है, कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए, मैसेज करिए, लाभ उठा लीजिए। अठारह हज़ार रुपये में कोर्स कर लीजिए, बाकी पच्चीस हज़ार रुपये का कोर्स एक तारीख से ही होता हुआ नजर आएगा। और किसी को साथ में काम करना है, ठीक है, चाहते हो कि हम ही आपके लिए यहाँ पर काम करें तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करिए, ठीक है। आपको ऐसे ऐसे शेयर यहाँ पर दिए जाएंगे जो शायद आपने सुने भी नहीं होंगे और उसमें ही पैसा बनता हुआ नजर आएगा। So thank you so much, God bless.